Welcome to JM Kitchen. मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे आने वाले वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए।
Hello friend, welcome to JM Kitchen. आज हम बनाने वाले हैं tutti frutti, जो कि हम तरबूज के छिलके से बनाने वाले हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने सही सुना, हम जो tutti frutti बनाएंगे वो आज हम तरबूज के बचे हुए छिलके से बनाएंगे। तो आइए हम ज़्यादा देरी ना करते हुए बनाना स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने तरबूज के छिलके लिए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो तरबूज का छिलका है उसका सिर्फ नीचे का पार्ट बाकी है, ऊपर का पार्ट जो है वो हमने निकाल लिया है। हमें ऊपर के पार्ट की ज़रूरत नहीं है। जो नीचे का वाइट पोर्शन है हम उससे tutti frutti बनाएंगे। तो हम तो अब हम फ्रेंड्स यहाँ पर तरबूज के छिलके लेंगे और उसे चाकू की सहायता से जो ग्रीन कलर का पार्ट है उसे हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैं सारे ग्रीन कलर के छिलके को निकाल लेती हूँ। और यहाँ पर हम इसका जो रेड कलर का पार्ट है उसे भी हम निकाल लेंगे। यहाँ पर हमें रेड कलर के पार्ट की ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ ये जो वाइट कलर का पार्ट है उसी की ज़रूरत है। अब हम इसे बारीक बारीक टुकड़ों में कट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने चॉपिंग बोर्ड लिया है और तरबूज के छिलकों को चार हिस्सों में कट कर लिया है। अब हम इसके छोटे-छोटे पीसेस बना लेंगे। आपको पता है फ्रेंड्स, tutti frutti जो मार्केट में मिलती है वो चौकोन चौकोन टुकड़ों में रहती है, इसीलिए यहाँ पर हम भी इसे चौकोन टुकड़ों में, छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। इसी तरह आपको सारे छिलके के टुकड़ों को कट कर लेना है। सो, इसी प्रकार मैंने सारे टुकड़ों को कट कर लिया है, ये देखिए। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे टुकड़ों को कट कर लिया है। अब हम इन टुकड़ों को पाँच से छः मिनट के लिए गर्म पानी में अच्छे से बॉईल कर लेंगे। तो आइए हम इसे बॉईल कर लेते हैं। यहाँ पर गैस पर फ्रेंड हमने एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में हमने करीबन एक लीटर पानी लिया है। पानी को हमने यहाँ पर अच्छे से बॉईल कर लिया है, मीन्स गर्म कर लिया है। अब हम इन टुकड़ों को पानी में डाल देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर पानी की क्वांटिटी आपको इतनी रखनी है कि जितने हमारे जो टुकड़े हैं वो अच्छे से पानी में डूब जाए। अब हम इस इन टुकड़ों को पानी में डाल देंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जितने मैंने तरबूज के टुकड़े लिए थे वो सब हमारे अच्छे से पानी में डूब गए हैं। आपको इसी तरह पानी की क्वांटिटी इसमें रखनी है। अब हम इसे कवर कर देंगे और पाँच से छः मिनट के लिए हाई फ्लेम पर अच्छे से इसे बॉईल कर लेंगे। मीन्स हमारे जो तरबूज के टुकड़े हैं वो इतने बॉईल हो जाना चाहिए कि वो ट्रांसपेरेंट दिखने लगेंगे। तो आइए हम इसे बॉईल कर लेते पाँच मिनट के लिए।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें पाँच से छः मिनट हो गए हैं इसे पकाते हुए। आप देख सकते हैं हमारे तरबूज के टुकड़े जो है वो अच्छे से पक गए हैं, ये ट्रांसपेरेंट दिखने लगे हैं। देखिए कैसे ट्रांसपेरेंट दिख रहे हैं। अब हम इसे पानी से निकाल लेंगे और गैस का फ्लेम जो है वो बंद कर देंगे। तो मैं इसे अब चलनी की सहायता से छान लेती हूँ, इसमें का जो पानी है वो अलग कर लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, अब हम गैस पे एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई को हम अच्छी तरह गर्म कर लेंगे और यहाँ पर हम लेंगे एक बड़ी कटोरी चीनी। चीनी करीबन फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी 250 ग्राम है। तो यहाँ पर हमने एक बड़ी कटोरी चीनी ली है, तो हम यहाँ पर डालेंगे दो बड़ी कटोरी पानी, मतलब हमें इसकी डबल में पानी डालना है। और फ्रेंड्स यहाँ पर हम चीनी को अच्छी तरह मेल्ट कर लेंगे। यहाँ पर हमें चीनी की चाशनी नहीं बनाना है, सिर्फ चीनी को पानी में मेल्ट करना है। कि हमें यहाँ पर चीनी को पानी में घोलना है। अब हम यहाँ पर चीनी को पानी में घोल लेते हैं। यहाँ पर हमारी चीनी पानी में अच्छी तरह घुल गई है। अब हम इसमें डाल देंगे जो बॉईल किए हुए हमने तरबूज के टुकड़े लिए थे वो। तो यहाँ पर मैं सारे टुकड़ों को पानी में डाल देती हूँ। अब हमें इसे भी हाई फ्लेम पर तब तक के पकाना है जब तक कि हमारी जो चाशनी है वो आधी ना रह जाए। इससे क्या होगा कि फ्रेंड्स जो हमारे तरबूज के टुकड़े हैं वो चाशनी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेंगे और जो हमारी चाशनी है वो थोड़ी गाढ़ी भी हो जाएगी। तो अब इस इस सारी प्रोसेस को हमें 10 से 15 मिनट लगेंगे और फ्रेंड्स इसे हमें हाई फ्लेम पर पकाना है। तो मैं इसे कवर कर देती हूँ और 10 से 15 मिनट इसे पका लेती हूँ। सो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें 15 मिनट पूरे हो गए हैं। अब हम कवर को निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं हमारी जो चाशनी थी वो आधी हो गई है और तरबूज के टुकड़ों ने भी चाशनी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। इसका कलर आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा चेंज लग रहा है। यहाँ पर हमारी चाशनी भी अच्छी तरह गाढ़ी हो गई है, देखिए आप। अब हम गैस का फ्लेम जो है वो बंद कर देंगे और चाशनी को ठंडा होने देंगे। सो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी जो चाशनी है वो अच्छे से ठंडी हो चुकी है। अब हम इसे तीन बाउल में डिवाइड कर लेंगे। आपको यहाँ पर जितने कलर के tutti frutti बनाना है आप उतने कलर के बाउल बना लीजिए और उसमें चाशनी को डिवाइड कर लीजिए। मैं यहाँ पर तीन कलर की tutti frutti बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पर तीन बाउल लिए हैं। अब हम चाशनी को तीनों बाउल में एक सरीके डाल देंगे, मतलब तीन तीन इसमें डिवाइड कर लेंगे।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने तीन बाउल में इसे डिवाइड कर लिया है और यहाँ पर मैंने तीन फूड कलर लिए हैं। तो मैंने यहाँ लिया है ऑरेंज, रेड और येलो। तो मैं यहाँ पर तीन कलर की tutti frutti बनाऊंगी, रेड, ऑरेंज और येलो कलर की। तो मैं एक एक कलर अब एक एक बाउल में डाल दूंगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पर डालेंगे येलो कलर और कलर को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसी प्रकार हमें सारे कलर सभी बाउल में डाल देने हैं और उन्हें मिक्स कर लेना है। अगर आपके पास में फ्लेवर अवेलेबल है तो आप यहाँ पर फ्लेवर्स का भी यूज़ कर सकती है और इसेंस का भी यूज़ कर सकती है। इससे और भी अच्छा tutti frutti में फ्लेवर भी आ जाएगा और टेस्ट भी आ जाएगा। हमारे पास अभी अवेलेबल नहीं था इसलिए मैंने यहाँ पर यूज़ नहीं किया है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने तीनों कलर को बाउल में अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम बाउल को ओवरनाइट ऐसे ही रहने देंगे, मीन्स हमें इसे 12 घंटे ऐसे ही कलर में रहने देना है। इससे हमारी जो tutti frutti है वो अच्छे से कलर एब्जॉर्ब कर लेंगी। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने इसे 12 घंटे के लिए कलर में रखा था। इससे tutti frutti ने कलर अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम tutti frutti को कलर से निकाल लेंगे और किसी जाली पर सुखा देंगे। तो मैंने यहाँ पर एक जाली ली है, ये हमारी प्लास्टिक की जाली है। आप यहाँ पर दूध में ढकने की जाली का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर किसी चालनी का। आपके पास अगर जाली अवेलेबल नहीं है तो आप किसी प्लेट में फॉइल पेपर लगाकर उस पर भी इसे सुखा सकती है। अब हम यहाँ पर एक एक कलर की tutti frutti लेंगे, उसे चाशनी से निकाल कर छान कर और प्लेट में सुखा लेंगे। तो मैं यहाँ पर येलो कलर की tutti frutti लेती हूँ और हम उसे उसी बाउल में छान लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो हमारी बची हुई चाशनी रहेंगी ये आप किसी शरबत में या कोई भी सॉफ्ट ड्रिंक में यूज़ कर सकती है, या फिर आप इसे नेक्स्ट टाइम अगर आप tutti frutti बना रहे हो तब आप इसे यूज़ कर सकती है। तो यहाँ पर मैंने येलो कलर की जो हमारी tutti frutti है, आप देख सकते हैं tutti frutti में बहुत ही अच्छा येलो कलर आ गया है। अब हम इसे छान लिए हैं। अब हम इसे यहाँ पर चलनी में फैला लेंगे।
चलनी में फैलाने से फ्रेंड्स हम इससे क्या होगा कि हमारी tutti frutti जो है वो बहुत जल्दी सूख जाएगी, क्योंकि इसे नीचे से भी हवा लगेगी और ये ऊपर से भी। आप इसे धूप में भी सुखा सकते हैं या फिर फैन के नीचे भी सुखा सकते हैं।
इसीलिए हमने यहाँ पर चलनी का यूज़ किया है।
इसी तरह हम बाकी की भी tutti frutti को छान लेंगे और छन्नी में फैला लेंगे। यहाँ पर मैंने तीनों भी tutti frutti को छलनी में फैला लिया है। अब हम इसे कड़क धूप में एक दिन के लिए रखेंगे तो इससे हमारी जो tutti frutti है वो सूख जाएंगी। इसे ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं है, एक दिन की धूप में हमारी tutti frutti सूख कर तैयार हो जाएगी। या फिर आप फैन के नीचे रख दीजिए तो ये 24 घंटे में सूख जाएगी। तो ये आप दिन भर या रात भर में हमारी tutti frutti रेडी हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने इसे एक दिन धूप में रखा था तो हमारी जो tutti frutti है वो सूख कर तैयार है, आप देख सकते हैं। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी tutti frutti बनकर तैयार है। I hope आपको भी मेरी रेसिपी पसंद आई होंगी। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। एक बार मैं आपको इसकी आवाज़ सुना देती हूँ।
आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you.